Hey guys welcome back to the channel Burn Piston कैसे हैं आप सभी? I hope so आप बहुत ही ज़्यादा बढ़िया होंगे। Burn Piston यूट्यूब चैनल में आप सभी का फिर से स्वागत है एक और न्यू वीडियो में। KTM ने अपनी duke 390, duke 250 को इंटरनेशनल मार्केट के अंदर लॉन्च कर दिया था और उसी के साथ साथ 125 को भी लॉन्च किया था। अब भाई जब से वहाँ पर ये बाइक्स लॉन्च हुई थी तो आप सभी को मालूम है कि इंडिया मतलब बहुत ज़्यादा एक्साइटेड रहता है स्पेशली फॉर न्यू बाइक्स की क्या फीचर्स ऑफरिंग कर रही है, कैसी पावर रहेगी और बहुत सारी चीज़ें। और जब से ये चीज़ हम लोगों ने सुनी थी कि मतलब बाइक के अंदर आपको पावर भी इंक्रीज़ मिलेगी, फीचर्स जो है वो बहुत ज़बरदस्त आ रहे हैं और सबसे ज़्यादा ज़बरदस्त आप लोगों को जो डिज़ाइन है वो पूरा चेंज देखने को मिल रहा है, तो वहाँ पर कहीं ना कहीं हम बहुत ज़्यादा एक्साइटेड हो गए थे। तो फाइनली आज के दिन यानी कि आप लोगों का इलेवन सेप्टेम्बर 2023 में KTM ने ऑफिशियली इंडिया के अंदर अपनी duke 390 और duke 250 दोनों को ही लॉन्च कर दिया है। बाकी अगर आप लोगों को duke 390 से रिलेटेड या duke 250 से रिलेटेड स्पेसिफाइड वीडियो देखना है तो आप जाकर के देख सकते हैं मेरे चैनल पे। बट आज की जो वीडियो है उसके अंदर हम लोग कंपैरिजन करने वाले हैं duke 250 जो कि ओल्ड जनरेशन आया करती थी और duke 250 जो कि न्यू आती है, इन दोनों में क्या क्या डिफरेंसेस है। अगर आप लोग भी लेने की सोच रहे हो तो पुरानी को लेने में फ़ायदा है या न्यू को लेने में फ़ायदा है, तो उन सारी चीज़ों के बारे में बात करूँगा। बाकी मैंने एक डिटेल वीडियो भी बना रखा है कि अगर आप लोगों को किसी को बुक करनी है नई वाली duke 250 तो कितने प्राइस में हो जाएगी, क्या क्या प्राइसिंग आई है, उन सारी चीज़ों के बारे में मैंने बता रखा है। तो लिंक डिस्क्रिप्शन में मिल जाएगा या फिर आप मेरे चैनल पर विजिट करोगे तो आप लोगों को वीडियो जो है वो मिल जाएगी। सबसे पहली चीज़ यहाँ पर मैं बात करना चाहूँगा duke 250 जो ओल्ड जनरेशन आया करती थी। देखो भाई मुझे तो दोनों ही पसंद है, वो भी बहुत ज़्यादा अच्छी लगती थी, बट जो जब से मतलब सुपर ड्यूक से इंस्पायर आई है ना भाई, देखने में ही भाई बल्कि बाइक वाला फील आ रहा है। मतलब ऐसा लग रहा है जैसे कितनी ज़्यादा जो है ना मतलब बल्कि है जो बाइक, जो कि काफ़ी ज़्यादा ज़बरदस्त लग रही है। तो सबसे पहला चेंज जो है यहाँ पर आप लोगों को ओवरऑल पूरा का पूरा 360 लुक अगर आप लोग लोगे, आगे पीछे बगल में साइड में कहीं पर भी देखोगे ना, हर चीज़ जो है वो आप लोगों को चेंज देखने को मिलेगी, चाहे वो आप लोगों की हेडलाइट हो, चाहे टेल लाइट हो, चाहे आप लोगों को साइड का फेयरिंग हो, मतलब हर जगह आप लोगों को चेंजेस जो है वो देखने को मिल रहे हैं। और पर्सनली बता रहा हूँ बहुत ही ज़्यादा ज़बरदस्त लग रही है, फ्रेश न्यू डिज़ाइन, मतलब लिटरली मैं तो फ़ैन हो गया भाई KTM का। नेक्स्ट चीज़ के बारे में यहाँ पर मैं बात करता हूँ जो कि रहने वाला है पावर। यहाँ पर अगर आप लोग पावर देखोगे तो अभी तक आप लोगों को इस बाइक के अंदर मिलता था 249 सीसी का single cylinder liquid cooled F I B S six compliant engine जो कि O B D two sensor के साथ आता था। खैर अब ये बाइक भी आपको O B D two sensor के साथ देखने को मिलेगी, बट यहाँ पर थोड़े बहुत चेंजेस हैं। पहले ये प्रीवियस अगर आप मॉडल देखोगे तो यहाँ पर आपको तीस बी एच पी का पावर निकाल करके दिया करती थी ये बाइक और लगभग ट्वेंटी फोर न्यूटन मीटर का टॉर्क। बट यहाँ पर थोड़ा सा जो है इंक्रीजमेंट आप लोगों को देखने को मिलेगा, उसके काफ़ी ज़्यादा रीजंस है, लाइक वेट में बहुत ज़्यादा मतलब थोड़ा बहुत रिडक्शन हुआ है और भी बहुत सारी चीज़ें हैं जिसकी वजह से थोड़ा बहुत पावर भी जो है इस बाइक का इंक्रीज हो गया है और काफ़ी ज़्यादा ज़बरदस्त चीज़ें जो हैं वो आप लोगों को मिलेंगी। यहाँ पर जो ये इंजन है वो भी आप लोगों के लिए बिल्कुल ही न्यू बनाया गया है, because जो फ्रेम व्रेम और बाकी सारी चीज़ें लगाई गई है उसमें वो पुराना इंजन भाई जो है सेट नहीं हो सकता है। यहाँ पर आप लोगों को देखने को मिलता था थर्टी बी एच पी का पावर और ट्वेंटी फोर न्यूटन मीटर का टॉर्क, बट अब आप लोगों को यहाँ पर आपको थर्टी वन बी एच पी का मैक्सिमम पावर मिलेगा और ट्वेंटी फाइव न्यूटन मीटर का टॉर्क जो है वो आप लोगों को मिलने वाला है, जो कि काफ़ी ज़्यादा शानदार है। वही अगर मैं बात करूँ बाकी चीज़ों के बारे में, लाइक फीचर्स में क्या क्या चीज़ें चेंजेस रहने वाली हैं, क्या क्या चीज़ आपको एक्स्ट्रा ऑर्डिनरी मिलेंगी, तो यहाँ पर भाई फीचर्स में तो duke 250 मतलब या फिर आप कह सकते हो कि जो जो duke 250 लेना चाह रहे हो ना भाई, उन लोगों के लिए बहुत ही ज़्यादा अच्छी खुशखबरी है। मतलब यूँ समझ लो कि 390 का एक छोटा सा वर्जन जो है वो आप लोगों को डेफिनेटली यहाँ पर मिल जाएगा।
विद फीचर्स सिर्फ और सिर्फ पर आप लोगों को फीचर्स में देखने को मिलने वाला है सबसे बेस्ट चीज़, यानी कि आपको क्विक शिफ्टर, तो जो कि काफ़ी ज़्यादा ज़बरदस्त रहने वाला है। मतलब अगर आप लोग सोचते थे कि duke 390 के अंदर अंदर मिलता है बट यार 250 में नहीं मिलता, तो फाइनली अब आप लोगों को यहाँ पर क्विक शिफ्टर भी देखने को मिलेगा। नेक्स्ट चीज़ के बारे में बात करूँ तो यहाँ पर आप लोगों को मिलेगी एलसीडी डिस्प्ले। बेसिकली अगर आप duke 250 को देखो या duke 200 125 को ओल्ड वाली, तो उसके अंदर ना मतलब जो मीटर था वो काफ़ी ज़्यादा छोटा और वो बहुत टाइम से चला आ रहा है। मतलब जो आप लोगों की पुरानी से पुरानी duke 390 आया करती थी ना ओल्ड शेप वाली, उसके अंदर भी आपको सेम यही मीटर मिलता था। इन्फॉर्मेशन आप लोगों को पूरी प्रोवाइड करता है, बट कहीं ना कहीं वक्त के साथ थोड़ी बहुत तो चीज़ों को बदलना चाहिए। तो यहाँ पर अब आप लोगों को बिल्कुल ही न्यू शेप का जो है एलसीडी डिस्प्ले देखने को मिलेगा, जो कि पर्सनली काफ़ी ज़्यादा अच्छा लग रहा है। बड़ा सा आपको डिस्प्ले मिलेगा, मतलब पूरा का पूरा यूँ समझ लो duke 250 लेके भी ना सिर्फ और सिर्फ स्टिकर हटा करके 390 चिपका देना और कुछ भी डिफरेंस जो है वो आप लोगों के लिए नहीं रहेगा। तो यहाँ पर ये चीज़ है। बाइक के अंदर जो एक्स्ट्रा चीज़ आप लोगों के लिए ऐड होनी है, लाइक राइड बाय वायर अब आप लोगों को इस बाइक के अंदर देखने को मिलता है, ब्लूटूथ कनेक्टिविटी, उसी के साथ साथ अगर आप लोग देखोगे तो टर्न बाय टर्न नेविगेशन भी जो है यहाँ पर आप लोगों के लिए अवेलेबल कराई गई है, जो कि पर्सनली मुझे काफ़ी ज़्यादा बढ़िया लगा। बाकी अगर मैं बाकी फीचर्स के बारे में बात करूँ, लाइक ऑल एलईडी सेटअप आपको मिलता ही था, गियर इंडिकेटर यहाँ पर आपको मिलता है, बाइक के अंदर स्लीपर क्लच आता है, बाइक के अंदर और भी बहुत सारी चीज़ें हैं जो कि बिल्कुल सिमिलर है। बट यहाँ पर मैं चेंजेस के बारे में बात कर रहा हूँ कि ओल्ड से न्यू में क्या क्या चीज़ें चेंजेस हुई हैं, उन सारी चीज़ों के बारे में अभी इस वीडियो में हम लोग बात कर रहे हैं। नेक्स्ट जो चीज़ आप लोग देखने वाले हो वो देखने वाले हो अलॉय व्हील्स में। As you know Duke series एक ऐसी सीरीज थी कि मतलब आप लोगों के लिए जो है उतनी ज़्यादा कुछ खास 2023 मतलब उससे पहले भी अगर आप लोग देखोगे तो उतने कुछ खास अपडेट्स नहीं लेकर के आई थी जितनी आरसी लेकर के आई थी। पूरा का पूरा डिज़ाइन चेंज कर दिया, फीचर्स बतेरे भर दिए, टीसीएस मिल गया, पता नहीं ना जाने कितने सारे फीचर जो हैं उस बाइक के अंदर आप लोगों को मिले थे। बट वहाँ पर जो है डिज़ाइन विज़ाइन बाकी सारी चीज़ें भी चेंज की गई थी, बट ड्यूक सीरीज़ को उतना अपडेट नहीं मिला था। तो यहाँ पर आप लोगों के लिए अलॉय व्हील्स भी जो है बिल्कुल ही न्यू मतलब डिज़ाइन पे दिए जाएंगे, लाइक जैसा आप लोगों को आर सी थ्री नाइन्टी के अंदर मिलते हैं या आर सी टू हंड्रेड के अंदर मिलते हैं, मतलब फाइव स्पीड का अलॉय व्हील्स आप लोगों को मिलने वाला है, जो कि पर्सनली देखो मुझे पर्सनली बहुत ज़्यादा अच्छा लगता है। और उससे बेस्ट चीज़ ना एक और लगती है जो कि मैं आपको आगे वीडियो में बताने वाला हूँ। तो यहाँ पर अगर आप अलॉय व्हील्स देखोगे तो पुराने वाले मॉडल से लाइटर वेट है, मतलब हल्के बनाए गए हैं और काफ़ी ज़्यादा बढ़िया रहने वाले हैं इनकी परफॉर्मेंस, जिससे मतलब आप लोगों को और भी ज़्यादा जो है मज़ा आने वाला है। नेक्स्ट चीज़ के बारे में बात करते हैं डिस्क ब्रेक। यहाँ पर अगर आप लोग डिस्क ब्रेक देखोगे तो भाई ये वाला पैटर्न ना मतलब किसी ऑलमोस्ट मैंने अभी तक किसी भी बाइक में नहीं देखा, जब भी देखा तो प्रोटोटाइप में देखा है कि हाँ ये बाइक आएगी तो ऐसा डिस्क ब्रेक रहेगा वैसा रहेगा, बट KTM ने उस चीज़ को रियल लाइफ में करके भी दिखा दिया। यहाँ पर अगर आप लोग इसकी डिस्क ब्रेक देखोगे ना तो बहुत ही ज़्यादा पतली, मतलब जो मेन मेन चीज़ वर्किंग वाली है ना कि जिस पे ब्रेकिंग आपकी यूज़ होती है वो चीज़ यहाँ पर यूज़ की गई है, और बाकी जो एक्स्ट्रा मटेरियल है उसको हटा दिया है जिससे कि बाइक लाइट वेट भी हो जाए। और यहाँ पर अगर आप ब्रेकिंग देखोगे तो थोड़ी और ज़्यादा बेटर हो गई है पुरानी वाली के मुकाबले, मतलब यहाँ पर आपको ब्रेकिंग जो है थोड़ी सी बिगर मिल रही है और आप लोगों को और ज़्यादा अच्छी ब्रेकिंग जो है वो प्रोवाइड करी जा रही है कंपनी की तरफ से। क्योंकि यार ये duke K T M, because K T M जो है भाई जानी जाती है परफॉर्मेंस के लिए, तो परफॉर्मेंस में भागने में तो अच्छी हो जाए बट रुकने में अगर बेकार हो जाए तो फिर मज़ा नहीं आएगा ना। तो वो चीज़ यहाँ पर आपको देखने को मिलेगी। तो फ्रंट में आपको 320 mm की फ्रंट डिस्क देखने को मिलेगी और 240 mm की आपको रियर डिस्क देखने को मिलेगी।
फ्रंट में आपको फोर पिस्टन कैलिपर्स देखने को मिलते हैं और काफ़ी ज़्यादा ज़बरदस्त ब्रेकिंग जो है आप लोगों की KTM की मिलती है भाई। मतलब फ्रंट ब्रेक तो ऑसम है, लिटरली बहुत ही ज़्यादा ज़बरदस्त है, कितनी आप हाई स्पीड में रहो, जहाँ आप ब्रेक कर दोगे ना बाइक जो है वहीं पर खड़ी हो जाएगी। नेक्स्ट चीज़ के बारे में आप बात करते हैं जो कि चेंजेस जो कि मेरे हिसाब से बहुत ही ज़्यादा इंपॉर्टेंट था जो कि इन्होंने करा। यहाँ पर अगर आप लोग KTM की बाइक्स को ऑलमोस्ट देखोगे, कोई सी भी सीरीज चाहे आरसी उठाओ चाहे ड्यूक उठाओ, हमेशा वो शॉर्ट राइडर्स के लिए ना एक मुसीबत ही बनी रहती थी, क्योंकि इतनी ज़्यादा ऊंची हुआ करती थी यार, हर बंदा चला ही नहीं पाता। मेरी खुद की 5.5 हाइट है, जब मैं पहली बार आरसी बैठा ना मैं भी कंफ्यूज हो गया कि पैर आएंगे नहीं आएंगे, तो वो एक थोड़ा सा प्रॉब्लम जो है रहता है। यहाँ पर जो सीट हाइट है वो आपको 800 से 820 mm के आसपास में मिलेगी, मतलब आप लोग एडजस्ट कर सकते हो अपना जो पीछे वाले सस्पेंशन है जो कि काफ़ी ज़्यादा बढ़िया है, जिसकी वजह से भाई शॉर्ट राइडर्स भी जो है एबल रह सकते हैं इस बाइक को लेने के लिए। नेक्स्ट चीज़ के बारे में बात करते हैं, इस बाइक के अंदर आप लोगों को बिल्कुल ही न्यू चैसी और न्यू शोइंग आर्म्स देखने को मिल रहे हैं। तो ऐसा मत सोचना कि KTM ने अपनी पुरानी वाली बाइक से उठाया और इसमें आपको चेप करके बेच रही है, ऐसा कुछ नहीं है। यहाँ पर जितनी भी चीज़ आप लोग देख रहे हो, डिज़ाइन देख लो, इंजन देख लो, मतलब सारी चीज़ें जो है वो ऑलमोस्ट आप लोगों को काफ़ी हद तक नहीं देखने को मिल रही है। यहाँ पर बात करूँ नेक्स्ट चेंज के बारे में तो वो रहने वाला है इस बाइक के अंदर आने वाला है एग्जॉस्ट। अभी तक अगर आप ड्यूक को देखोगे, 390 को देखते थे या 250 को देखते थे, उसके अंदर काफ़ी बड़ा सा मतलब एग्जॉस्ट आप लोगों को मिला करता था। जैसा इन लोगों ने शायद बी एस फोर में स्टार्ट किया था या बी एस थ्री में, I think मुझे याद नहीं है पूरी तरीके से। तो वहाँ पर जो स्टार्टिंग करी थी तो वो एग्जॉस्ट अच्छे थे, मैं मना नहीं कर रहा, तो वो वेट भी इंक्रीज कर रहे थे, ऊपर से थोड़े से बड़े थे ना, तो मुझे उतने पर्सनली पसंद नहीं थे। मेरे को जो अंडर बैली आया करती है ना वो बहुत ज़्यादा अच्छी लगती है, जिससे कि साइड का पूरा का पूरा व्हील दिखता है ना, तो वो चीज़ मुझे काफ़ी बड़ी लगती है। तो अब यहाँ पर आप लोगों को एक छोटा सा स्मॉलर जो है आप लोगों को एग्जॉस्ट देखने को मिलेगा, जो कि पर्सनली मुझे काफ़ी ज़्यादा अच्छा लगा। नेक्स्ट चीज़ के बारे में बात करते हैं जो कि इस बाइक के अंदर आप लोगों को देखने को मिलेंगे, मतलब भाई मे भी शायद ऐसा हो सकता है कि duke 390 वाले भी थोड़ा बहुत जलें। यहाँ पर ना न्यू कलर्स में आप लोगों को एक कलर देखने को मिलता है इलेक्ट्रॉनिक ऑरेंज, और दूसरा मिलता है भाई आप लोगों को सिरेमिक वाइट। भाई मतलब सिरेमिक वाइट इतना प्यारा लग रहा है भाई, ऑरेंज और ये कॉम्बिनेशन, मैं क्या बताऊँ, मतलब सच में भाई 390 वाले आप लोगों को वाइट वाला कलर चाहिए और वो सिर्फ duke 250 में, अगर आपको 390 चाहिए तो आप लोग भी तो बहुत ज़्यादा वो हो सकते हो। तो यहाँ पर आप लोग बताना कि आपको दोनों में से कौन सा कलर जो है वो सबसे ज़्यादा बढ़िया लगा। और नेक्स्ट चीज़ के बारे में बात करें जो कि लास्ट है, और ये पॉइंट मुझे सबसे बेस्ट लगा कि भाई KTM से ये उम्मीद थी वैसे मुझको कि भाई मतलब वो बहुत ज़्यादा प्राइस को जो है वो इंक्रीज नहीं करने वाले। तो यहाँ पर अगर आप लोग duke 250 की प्राइस देखोगे तो two point thirty eight lakh rupees ex showroom जो है आप लोगों को अभी तक ये कॉस्ट करा करती थी, बट अब आप लोगों को two point thirty nine lakh rupees के आसपास में कॉस्ट करेगी, जो कि एक्स शोरूम प्राइस है। तो ज़्यादा प्राइस जो है नहीं बढ़ा, मतलब हज़ार पंद्रह सौ रुपये के आसपास में ही जो है इंक्रीजमेंट आप लोगों को देखने को मिल रहा है। तो कैसी लगी आपको वीडियो आप लोग मुझे जरूर कमेंट बॉक्स में बताना। यही थे कुछ ऐसे डिफरेंस जो कि आप लोगों को दोनों ही बाइक्स में मिलेंगे। बाकी अगर आप लोगों को न्यू वाली duke 390 और ओल्ड वाली duke 390 का भी कंपैरिजन देखना है या फिर चेंजेस देखने हैं तो वो भी मेरे चैनल पर जाकर देख सकते हो, लिंक डिस्क्रिप्शन में मिल जाएगा।